हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपने चैनल शाइन स्टडी में। और दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा के बारे में। पूरा डिटेल में बात करेंगे, जो भी इस एडवर्टाइजमेंट में दिया हुआ है और क्या-क्या बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है या ज़रूरी चीज़ें हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। और अभी ये तीसरा वैकेंसी है जनरल कंपटीशन में झारखंड के लिए जेएसएससी द्वारा जो किया गया है जारी, उसमें से ये है झारखंड उत्पाद सिपाही। और इससे पहले jssc cgl का वैकेंसी आ चुका है और JSSC जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी आ चुका है। तो ये तीसरा वैकेंसी है। चलिए इसमें वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो चैनल में नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और एवरी डे वीडियो आने वाली है अपडेट के बारे में, जो भी अपडेट आएगा जेएसएससी से या झारखंड की वैकेंसी जो भी आएगी उसके बारे में, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये वैकेंसी कल आई थी, कल, हाँ कल ही आप समझ लीजिए, लेकिन अभी ये जो है 26 फरवरी से स्टार्ट होने वाली है इसकी जो क्या बोलते हैं फॉर्म फिलअप, ठीक है। यहाँ पे सबसे ज़रूरी बात है शुरू में ही कि ये जो आपकी जो है परीक्षा शुल्क हंड्रेड रुपीज़ है ओबीसी और जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है। और आगे हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे डिटेल में, ठीक है। और जो है कि अनुसूचित जनजाति S C S T category की बात कर लें हम तो पचास रुपये उन लोगों का परीक्षा शुल्क लगेगा, ठीक है। तो ये हो गई परीक्षा शुल्क के बारे में। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग वैकेंसी की डिटेल में, ठीक है। अब देखिए जनरल कैटेगरी के लिए वैकेंसी है दो सौ सैंतीस, ठीक है, दो सौ सैंतीस वैकेंसी है। ये देखिए दो सौ सैंतीस वैकेंसी है। और S C S T category के लिए टोटल ऐड करके देखें तो एक सौ अड़तालीस प्लस सत्तावन, ठीक है। और ओ बी सी वन और बी सी टू का है पचास और बत्तीस, यानी कि एटी टू वैकेंसी हो गया, ठीक है। और अब जो है सो देखेंगे हम लोग महिला लोगों के लिए आरक्षण है। यहाँ पे सारा वैकेंसी के लिए महिला लोग पहले से ही है कि कंपटीशन देंगी, उसके साथ ही उन लोगों के लिए अलग से वैकेंसी ऐड किया हुआ है। बारह यू आर कैटेगरी में और एस सी कैटेगरी में से सात है, एस टी कैटेगरी में तीन है और ओ बी सी और वन और टू में तीन और दो पाँच है, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया वैकेंसी डिटेल। पाँच सौ तिरासी वैकेंसी है टोटल, और खेल कूद कोटा से बारह वैकेंसी और महिला लोग के लिए टोटल तीस वैकेंसी है, ठीक है। तो सभी लोग को ऐड करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच सौ तिरासी और तीस और बारह बयालीस, लगभग छः सौ सत्रह और यानी कि छः सौ पच्चीस वैकेंसी लगभग है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं सैलरी, सैलरी देखिए यहाँ पे है, और योग्यता देखिए न्यूनतम योग्यता क्या होना चाहिए।
तो उत्पाद सिपाही, उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के तहत झारखंड उत्पाद सिपाही सेवा संपर्क, देखिए यहाँ पे पोस्ट का आपका है और डिपार्टमेंट का, ठीक है। यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेके तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच में, ठीक है। ये सबसे हाई लेवल जाएगा आपका सैलरी तिरसठ हज़ार दो सौ, ठीक है। आपको दसवीं क्लास जो है उत्तीर्ण होनी आवश्यक है, ठीक है। न्यूनतम इसकी जो शैक्षणिक योग्यता है दसवीं क्लास है। अब हम लोग बहुत ज़रूरी चीज़ें करेंगे जो कि देखेंगे। यहाँ पे आपको देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि मैट्रिक कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा, ठीक है। और यहाँ की जो है रीति रिवाज या भाषा जो भी है उसका ज्ञान होना अनिवार्य होगा, क्योंकि आपका जो पेपर टू इसमें होगा लैंग्वेज पेपर, उसमें एक ठो आपको ज़रूरी होगा कि आपको एक ठो लैंग्वेज पेपर चूज करना होगा और उसी में आपका हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। आगे बात करेंगे, लेकिन ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो गया कि आपको यदि फॉर्म भरना है तो दसवीं क्लास यहीं से करना होगा, यूआर कैटेगरी के लिए है, ठीक है। अभी ऐसा S C S T category के लिए नहीं है। अगर यदि वे यहीं के हैं, रेसिडेंशियल उनका है, तो वे यहाँ से फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन यूआर कैटेगरी के लिए होगा कि दसवीं क्लास झारखंड से पास होना चाहिए, ठीक है। अभी आगे हम लोग देखते हैं, इसमें देखिए खेल कूद कोटा से भी जो यहाँ पे आपको आरक्षण दिया गया है, अलग से सीट ऐड किया गया है, उसके लिए है, लेकिन ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन यहाँ पे आप देखिए पहले फिजिकल मेजरमेंट, ठीक है, शारीरिक माप। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि न्यूनतम जो है यूआर कैटेगरी के लिए 160 सेंटीमीटर, ओबीसी के लिए भी आपको यही सेम मिलेगा, 160 सेंटीमीटर हाइट है ये, ठीक है। और चेस्ट, चेस्ट देखिए महिला लोग के लिए मापा नहीं जाएगा, ये हर जगह होता है। और मेल में देखिए आपका इक्यासी सेंटीमीटर ओबीसी और यूआर कैटेगरी के लिए, और एससी एसटी के लिए 79, यानी कि हाइट हो गया 155 सेंटीमीटर और सीना हो गया आपका, चेस्ट हो गया आपका 79 सेंटीमीटर, ठीक है। किसका? एससी और एसटी का। और यूआर का 160 सेंटीमीटर हाइट और सीना हो गया आपका इक्यासी सेंटीमीटर, ठीक है। और यहाँ पे आप एक चीज़ और देख लीजिए कि जब भी फिजिकल मेजरमेंट होगा तो आपका मुड़ा हुआ घुटना नहीं होना चाहिए, समतल पैर नहीं होना चाहिए, उंगलियों का उचित ढंग से नहीं घूमना चाहिए, दृष्टि दोष नहीं होना चाहिए, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस नहीं होना चाहिए। ये सभी चीज़ें का जो आपका फिजिकल और मेडिकल जांच किया जाएगा, ठीक है। और इस बार सबसे इंपॉर्टेंट है कि पहली जब जब 2018 और 2019 में वैकेंसी आई थी, सेम वैकेंसी रद्द कर दिया गया, लेकिन जब इससे पहले आई थी तो उस समय फिजिकल जो था एग्जाम के बाद था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। आगे हम लोग देखेंगे कि जो इस बार है फिजिकल जो है सबसे पहले होने वाला है। पहला सिलेक्शन प्रोसेस जो फिजिकल का है सबसे पहले होने वाला है, उसके बाद सेकंड में एग्जाम होगा और थर्ड में फिर मेडिकल जांच होगा, ठीक है। यहाँ पे आयु सीमा देखिए आप, एक आठ दो हज़ार बाईस से आपकी आयु गिनी जाएगी, काउंट करी जाएगी और न्यूनतम उम्र सीमा आपकी अठारह वर्ष है। और अधिकतम देखिए यूआर कैटेगरी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस वर्ष और ओबीसी के लिए सत्ताईस वर्ष और महिला लोगों के लिए है अट्ठाईस वर्ष और एससी एसटी पुरुष एवं महिला दोनों के लिए है तीस वर्ष, ठीक है। और जैसे कि हर वैकेंसी में छूट दिया जाता है उम्र सीमा में भी, उसके अकॉर्डिंग यहाँ भी छूट दिया जाएगा आपको OBC three year, S C S T five year and पूर्व पहले से जो सैनिक हैं भूतपूर्व सैनिकों को पाँच वर्ष के अतिरिक्त छूट दी जाएगी, ठीक है। अब देखते हैं, देखिए यही चीज़ हम पहले बात कर रहे थे कि टेंथ क्लास जो है झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखिए निवासी प्रमाण पत्र, आरक्षण का दावा करने वाले जो भी OBC S C S T category वाले लोग हैं सबको जो है दो छः दो हज़ार सोलह तथा इसके पश्चात निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य होगा, जिसका मानक पत्र परिशिष्ट आठ पर आधारित है। अच्छा देखिए ये चीज़ हो गया। और दूसरा एक चीज़ और कि उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस को अथवा इसके पश्चात अंचलाधिकारी, यहाँ पे क्या था, अनुमंडल पदाधिकारी दो हज़ार दो छः दो हज़ार सोलह, और यहाँ पे है अंचलाधिकारी उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के बाद का बना हुआ जो आपका रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट होगा या कास्ट सर्टिफिकेट होगा, दोनों वही सब मान्य होगा। और सबसे एक चीज़ और इम्पोर्टेंट बात बताते हैं आप लोग को कि जो सेंट्रल का ओबीसी बनता है, ठीक है, जो सेंट्रल का देखिए कास्ट सर्टिफिकेट है, इसमें दिखा दिखाएगा कि जो सेंट्रल का ओबीसी वन और टू वाला जो बन रहा है ओबीसी, वो चीज़ यहाँ पे काम नहीं करेगी, ठीक है। हम दिखाते हैं यहाँ पे देखिए कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग वन और पिछड़ा वर्ग टू के संबंध में केंद्र सरकार में नियुक्ति हेतु केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित विहित प्रपत्र में निर्गत जाति प्रमाण पत्र पर कास्ट सर्टिफिकेट जो है ओबीसी जो सर्टिफिकेट बनवाते हैं वो यहाँ पे मान्य नहीं होगा। आपको जो हम बोले अभी पीछे कि 2019 के बाद या 2016 का जो दूसरा महीना उसके बाद अंचलाधिकारी या प्रमंडल अधिकारी है उसके उस उन लोगों से इशू किया हुआ जो रहेगा कास्ट सर्टिफिकेट वही मान्य होगा, जो भी झारखंड में बना होना चाहिए, ठीक है। केंद्र सरकार वाला नहीं मान्य होगा, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। तो ये चीज़ पूरा ध्यान में दीजिएगा जब फॉर्म भरिएगा। अभी और एक और देखते हैं क्या क्या रहेगा इसमें, एग्जाम पैटर्न कैसा रहेगा। पहले हम बता चुके हैं कि फॉर्म जो है, जो इस बार सिलेक्शन है थोड़ा बदलाव किया गया है, सिलेबस में भी बदलाव हुआ है। और यहाँ पे देखते हैं पहले फिजिकल होगा, जो पहले ही बता चुके हैं कि पहले फिजिकल होगा, ठीक है। देखिए परीक्षा का स्वरूप, परीक्षा का स्वरूप शारीरिक दक्षता परीक्षण, ठीक है, उसके बाद लिखित परीक्षा, फिर चिकित्सीय जांच, मेडिकल जांच होगा थर्ड में, सेकंड में होगा लिखित परीक्षा और शारीरिक दक्षता पहले होगा। तो ये इसके लिए तैयार रहिए। शारीरिक दक्षता में होने वाला कि टेन किलोमीटर आपको मेल में है तो वन आवर में पूरा करना है, ठीक है, और फीमेल में है पाँच किलोमीटर चालीस मिनट में, ठीक है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, पहले फिजिकल होने वाला है।
हो गया। जो जो क्वालिफाई कीजिएगा उसको एग्ज़ाम देने मिला जा, दिया जाएगा और फिर एग्ज़ाम में जो क्वालिफाई करेंगे और उस उसका मेडिकल जांच होगा, उसके बाद पूरी तरह से जो है आपका मेरिट लिस्ट बन के आएगा, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं जो एग्ज़ाम होगा, सेकेंड जो सिलेक्शन प्रोसेस का सेकेंड स्टेज है एग्ज़ाम का फिजिकल के बाद, उसमें क्या क्या रहेगा। पहला पत्र रहेगा भाषा ज्ञान का, दूसरा पत्र रहेगा आपका जो हम बोले हैं कि कोई एक तो भाषा आपको चूज करना पड़ेगा जिसमें कि सौ क्वेश्चन रहेगा। देखिए यहाँ पे सौ क्वेश्चन लिखा हुआ है। और जो पहला पेपर रहेगा उसमें रहेगा हिंदी भाषा ज्ञान और अंग्रेजी भाषा ज्ञान, उसमें 120 प्रश्न आपको 30 परसेंट न्यूनतम लाना ही है, क्वालिफाइड पेपर है। इसमें लिखा हुआ है कि इसका पेपर वन का जो है भाषा ज्ञान का मेरिट लिस्ट में इसका मार्क्स नहीं जोड़ा जाएगा और पेपर टू और पेपर थ्री मिला के मेरिट लिस्ट आप लोग का बनेगा। पेपर थ्री में देखिए यहाँ पे 120 क्वेश्चन रहेगा और सामान्य अध्ययन से 40 प्रश्न, झारखंड राज्य से जीके से 50 प्रश्न। यही बदलाव देख रहे हैं हम, 40 क्वेश्चन था अब 50 हो गया। अब यहाँ पे देखिए रीजनिंग कंप्यूटर वगैरह पहले था लेकिन इस बार नहीं रहेगा। अब यहाँ सामान्य अध्ययन से 40, सामान्य अध्ययन में बहुत सारा चीज़ आ जाएगा, ठीक है। History, geography, science, social study समझ लीजिए पूरा, करंट अफेयर समझ लीजिए पूरा, नेशनल अफेयर, इंटरनेशनल अफेयर, जितना आप लोग एसएससी का सिलेबस में पढ़ते हैं यही सेम चीज़ है। जो 25 क्वेश्चन रहता है यहाँ पे 40 क्वेश्चन रहेगा। झारखंड जीके से 50, सामान्य विज्ञान से रहेगा, यहाँ पे देखिए अलग सेक्शन है, ये अच्छा सेक्शन है। सामान्य विज्ञान से 20 प्रश्न और गणित से रहेगा 10 प्रश्न। इसका लेवल जो 8 से टेंथ क्लास का रहेगा मैथ का, साइंस का भी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए पेपर थ्री में भी लिखा हुआ है कि 30% न्यूनतम अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, किसमें, जो झारखंड जीके या सामान्य अध्ययन रहेगा उसमें, ठीक है, तभी आपका मेरिट लिस्ट में नाम रहेगा, ठीक है। अब देखिए सिलेबस दिया हुआ है और आप लोग का जो भी डाउट होगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। खोरठा का सिलेबस में थोड़ा चेंजेज हुआ है, नागपुरी का भी सिलेबस ठीक है। आप लोग जैसा जो आपको अच्छा लगता है सिलेबस वही आप लोग कीजिएगा, ठीक है, वही आप लोग चूज कीजिएगा पेपर टू में। ये सिलेबस हो गया तो आपको पता चल गया फिजिकल मेजरमेंट, आपको पता चल गया एग्जाम पैटर्न, आपको पता चल गया कि पहले फिजिकल होने वाला है और तीसरा आपका मेडिकल जांच होने वाला है, तीसरा स्टेज जो रहेगा। तो दोस्तों जो भी डाउट होगा उसको ज़रूर यहाँ पे देख लीजिए। हम सामान्य अध्ययन का बताया, चालीस क्वेश्चन जो रहेगा पेपर थ्री में उसका टोटली पूरी तरह से current affairs, social studies totally, और जो मैथ का जो रहेगा सब्जेक्ट दस क्वेश्चन जो रहेगा, सो यहाँ पे टेंथ मैट्रिक्स स्तर के प्रश्न रहेंगे, ठीक है। और जो हम बता चुके हैं कि दस किलोमीटर साठ मिनट में मेल के लिए और पाँच किलोमीटर चालीस मिनट में फीमेल के लिए हो गया फिजिकल मेजरमेंट स्टेज वन, ठीक है। स्टेज थ्री यहाँ पे चिकित्सा जांच वहीं शुरू में ही बताया, ये सब चीज़ नहीं होना चाहिए।
और तीनों स्टेज होने के बाद यहाँ पे मेरिट लिस्ट चूज किया जाएगा। पेपर टू और पेपर थ्री के नंबर और आपका जो है मेडिकल जांच के बाद आपका ऐड होगा पेपर टू और थ्री का मार्क्स, और उसके बाद मेरिट लिस्ट आएगा, ठीक है। और लास्ट में हो गया एक चीज़ और कि अगर यदि आपका दो ठो का मार्क्स सेम आ गया, ठीक है, दो ठो उम्मीदवार का मार्क्स सेम आ गया, तो वहाँ पे देखा जाएगा पहले जन्मतिथि के आधार पर पहले किया जाएगा। तो जन्मतिथि भी सेम आ गया और मार्क्स भी सेम आ गया, तो देखा जाएगा जो टेंथ का मार्क्स है आपका उसमें किसका ज़्यादा मार्क्स है, तो वही उसको ही मेरिट लिस्ट में पहले दिया जाएगा, उसको प्रायोरिटी दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया न्यूनतम, माने कि देखिए कि पूरा जैसे कि एग्ज़ाम हार्ड हो गया, तो एग्ज़ाम हार्ड हो गया तो इतना नंबर भी लाना बहुत ज़रूरी रहेगा, इतना से कम में मेरिट लिस्ट नहीं बनेगा, ठीक है। जैसे कि यूआर का कैटेगरी बहुत हार्ड एग्जाम था तो उसको चालीस परसेंट तो कम से कम लाना ही है, इससे ऊपर ही लाना होगा, इससे कम नहीं लाना होगा। और उसी तरह सबका है, O B C S C S T चौंतीस बत्तीस, ओ बी सी चौंतीस, ओ बी सी टू में है थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, इसी तरह से आदिम जनजाति तीस और ई डब्ल्यू एस का है चालीस परसेंट, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया कि जब एग्जाम हार्ड हो जाएगा, कोई भी बच्चा इतना नहीं मार्क्स ला पा रहा, तो इतना मिनिमम तो लाना ही होगा मेरिट लिस्ट में जाने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों आप जो भी डाउट होगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और नेक्स्ट अपडेट जो भी होगा ज़रूर बताएंगे। आप लोग जेएसएससी का क्लास करना होगा, जेएसएससी जेई का, जूनियर इंजीनियर का। देखिए हम हैं सिविल इंजीनियर, तो अपना सिविल इंजीनियरिंग का जो क्लास है ज़रूर लेंगे और ऑब्जेक्टिव रहेगा सारा क्वेश्चन। एक क्लास अपलोड हो चुका है, उसका लिंक हम इस कमेंट के अंदर में दे देंगे, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, जो पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल, और वीडियो अगर अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.